हेलो बच्चों, क्या हाल चाल, कैसी चल रही है पढ़ाई। तो आज के वीडियो में हम लोग सॉल्व करने वाले हैं A I triple E two thousand six का पेपर और ये लास्ट पार्ट होने वाला है। तो यार जब भी प्रीवियस ईयर सॉल्व कर रहा हूँ, मैंने बार बार बताया कि तुम वीडियो एक ही मोटिव से देखो कि भाई तुम कुछ यहाँ सीखने आए हो। अगर सीखने के मोटिव से नहीं आए हो तो वीडियो देखने का कोई फ़ायदा नहीं है। इसलिए मैं एक एक क्वेश्चन को बहुत ही डिटेल में डिस्कस करता हूँ ताकि तुम वहाँ पे सारे के सारे कॉन्सेप्ट सीख के जाओ एंड दोबारा ऐसा क्वेश्चन कभी भी आए तुम एग्जाम में मचा के आ जाओ। तो स्क्रीन के सामने तुम्हारे क्वेश्चन आएगा एंड उस क्वेश्चन को सबसे पहले तुम खुद से सॉल्व करना, then he solution देखना। तो चलो स्टार्ट करते हैं विदाउट टाइम वेस्ट किए। क्वेश्चन नंबर वन तुम्हारे स्क्रीन के सामने है। अब क्वेश्चन नंबर वन देखना, डिफरेंशियल इक्वेशन का क्वेश्चन है। क्वेश्चन पढ़ते ही पता चल रहा है। बोला है the differential equation whose solution is this. मतलब हमारे पास एक डिफरेंशियल इक्वेशन था जिसको सॉल्व करने के बाद हमारा कुछ सॉल्यूशन आया और एक कर्व आया, family of curve a x square plus b y square is equal to one. अब बोला गया है a and b are arbitrary constant. ये है कितना ऑर्डर होगा इसका, ये जो डिफरेंशियल इक्वेशन रहा होगा, what was the order of this differential equation and उसका डिग्री कितना रहा होगा। तो यार ऑर्डर निकालने तो हमें सिखाया जाता है, एन सी ई आर टी level का क्वेश्चन है कि ऑर्डर हमने बताया गया है कि जितने डिफरेंट डिफरेंट आर्बिट्ररी कांस्टेंट हो उतना ऑर्डर हो जाएगा। कितने आर्बिट्ररी कांस्टेंट हैं? दो आर्बिट्ररी कांस्टेंट है ए एंड बी। कितना ऑर्डर हो जाना चाहिए? दो। तो सेकेंड ऑर्डर होगा, second order second order, option two option third cut गया। अब या तो डिग्री टू होगा या तो डिग्री वन होगा। अच्छा डिग्री क्या होता था एक बार याद करने की कोशिश करो। तो डिग्री will be कि हमारे पास डिफरेंशियल इक्वेशन है पॉलिनोमियल फॉर्म में एंड सबसे मैक्सिमम से जैसे d y by d x दिख रहा है हमें, उसी में d two y by d x square भी दिख रहा है एंड इस पे पावर टू है is equal to four x, इस टाइप का कुछ एक लेट से लेट से डिफरेंशियल इक्वेशन है। तो इसकी डिग्री कितनी होगी? तो तुम बोलोगे हाईएस्ट डेरिवेटिव अपना कौन सा है, तो बोलेंगे d two y by d x square. उस पे पावर कितना है, तुम बोलोगे two. That will be the degree of the differential equation. Okay, this means ये जो डिग्री है ये डायरेक्टली ये जो हमारे पास कर्व गिवन है इसको देख के नहीं बता पाएंगे, नहीं डायरेक्टली नहीं बता पाएंगे। हमें डिफरेंशियल इक्वेशन निकालने की जरूरत पड़ेगी क्या? हाँ, थोड़ा बहुत ही हम लोग मैनेज करेंगे, उससे पता चल जाएगा। देखना ध्यान से। Let's say differentiate करते हैं, two a x plus two b y multiplied by d y by d x and d y by d x को कुछ देर के लिए मैं वाई डैश से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, is equal to zero. We can see two से डिवाइड करोगे टू टू गया, Then I can see a x की वैल्यू आ चुकी है minus b y y dash. एक और बार फर्दर डिफ्रेंशिएट करेंगे तो इधर बचेगा सिर्फ और सिर्फ ए एंड इधर माइनस बी तो कॉमन रहेगा, ब्रैकेट के अंदर जाएगा, y को जैसे का तैसा छोड़ दिया, y dash का डिफ्रेंशिएशन किया y double dash आया, प्लस y dash को जैसा का तैसा छोड़ दिया, y का डिफ्रेंशिएशन किया तो फिर से y dash आया, तो y dash का whole square. Now we can see a को हम लोग यहाँ पे इसको ये सब्सटीट्यूट कर पाएंगे। जैसे हमने a को सब्सटीट्यूट कर दिया, minus of b times x x y y double dash plus x y dash का square is equal to minus of b times y y dash. We can see minus b और माइनस बी दोनों साइड से उड़ गया उड़ गया और ये हमारा प्यारा सा डिफरेंशियल इक्वेशन आ गया। Now we can see in our प्यारा सा differential equation y double dash second order हमने बोला था, अच्छा वही सबसे हाईएस्ट डेरिवेटिव भी है, उस पे पावर कितना है, you will say ये अकेला है, इस पे पावर वन है, वाई डैश पे पावर टू है, लेकिन वो डिग्री हमारा नहीं हो सकता है। सबसे हाईएस्ट डेरिवेटिव पे कितना पावर है वो होने वाला है, तो वहां पे पावर वन है, this means degree is one, तो first degree second order. I hope तुम्हें अगर ऑर्डर डिग्री नहीं भी आता होगा तुमने पूरा का पूरा सीख लिया, इसके बाद तुम बोर्ड में भी मचा दोगे एंड जेई मेंस में भी मचा दोगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का है, देख लेते हैं, सॉल्व करेंगे। एंड ये one of the previous question of I I T J E E भी लग रहा है, देखते हैं क्या है। Let's see with the circle with centre zero comma zero and radius three unit. Basically उन्होंने स्टैंडर्ड एक सर्कल दिया है, that is x square plus y square is equal to three का स्क्वायर मतलब नाइन। अच्छा वो सर्कल कुछ तो ऐसा होगा जिसका सेंटर जीरो कॉमा जीरो पे होगा एंड रेडियस थ्री होगा, मान लिया। Then आगे देखते हैं क्या बोला गया। The equation of the locus of the mid points, locus of the mid points of the chord of circle C. Basically इस सर्कल सी का एक कॉर्ड रहा होगा, let's say वो है ए बी। इस कॉर्ड का मिड पॉइंट रहा होगा let's say h comma k. H comma k क्यों माना, क्योंकि इसी का तो लोकस निकालना है। Let's say this is mid point M and let's say centre is O. अब बोला गया this chord is subtending an angle two pi by three at the centre. ये जो कॉर्ड है ए बी, ये सेंटर पे कितना एंगल बना रहा है, टू पाई बाई थ्री। ये total angle is two pi by three. Okay, this means अगर इस सेंटर से मैं एम को एम को ज्वाइन कर दूं, this means this will be perpendicular. हमें पता होता है जो बाइसेक्टर होता है कॉर्ड का सेंटर से लाइन, वो परपेंडिकुलर भी होता है। ओके, this means ये वाला एंगल कितना हो जाएगा, पाई बाई थ्री।
Okay, अब हमें लोकस निकालना है this h comma के का। अब उसका बहुत सारा तरीका हो सकता है। एक तरीका तो हो सकता है कि we can write t is equal to S one type equation h comma k। अगर हमें ये पता होता है ना कि we know कि भाई ये कॉर्ड ऑफ the circle लिखना है एंड उसका मिड पॉइंट का कोऑर्डिनेट पता हो, तो we can write t is equal to S one. T is equal to S one लिखेंगे, उसके बाद उसका ये डिस्टेंस हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं क्योंकि O A we know, O A is three, O A अगर थ्री है and this is pi by three, तो ये डिस्टेंस ओ एम पता चल जाएगा बहुत ही easily. Three cos three cos pi by three is O M, तो यहाँ से three cos pi by three is one by two is O M, तो ओ एम की वैल्यू तुरंत पता चल गई थ्री बाई टू। क्या क्या मैंने बताया, t is equal to S one से तुम इक्वेशन लिखोगे, t is equal to S one से इक्वेशन लिखोगे तो उसमें एक्स वाई रहेगा एंड एच कॉमा के रहेगा। मुझे एच कॉमा के में फुल्ली एक रिलेशन चाहिए होगा, तो I will say कि भाई जीरो कॉमा जीरो से डिस्टेंस इस t is equal to S one line का इसके बराबर होने वाला है। जैसे ही मैंने ये फंडा लगाएगा एक्स कॉमा वाई उड़ जाएगा, एच कॉमा के में एक सिंगल रिलेशन आ जाएगा, that will be the locus. लेकिन मैं ये t is equal to S one वाले से नहीं जाऊंगा, मैंने बता दिया फंडा, लेकिन मैं उससे जाने वाला नहीं हूँ। मैं तो डायरेक्ट पाइथागोरस लगाऊंगा। We know Pythagoras भी क्या मतलब, we know O A is three unit and we know O M is h comma k and zero comma zero का distance is root under h square plus k square. Okay, and अभी तुरंत थोड़ी देर हमने पहले कैलकुलेट किया कि O M O M is what, three cos pi by three that is three by two is equal to root under h square x square plus y square. Direct locus आ गया। Now we can square both the side and we can say x square plus y square is equal to three का स्क्वायर टू का स्क्वायर नाइन बाई फोर। कौन सा ऑप्शन दिख रहा है? ऑप्शन नंबर डी। आसान था, t is equal to S one वाला लगाते उससे भी आंसर आ जाता, लेकिन एक बहुत ही आसान मेथड पता चल गया तुम्हें, बहुत ही आसान मेथड पता चलेगा इसी तरीके से। एंड यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एक टाइप से सॉल्यूशन नहीं दिया जा रहा है, यहाँ तुम्हें सिखाया जा रहा है। मैंने इस वीडियो स्टार्ट करने के पहले भी बताया था कि भाई मैं कुछ ना कुछ सिखा के जाऊंगा तुम्हें, तुम सोचने सीख जाओगे एक ही क्वेश्चन को बहुत सारे तरीके से। और किसी भी क्वेश्चन को अगर मल्टीपल वे से सॉल्व कर सकते हैं तो मैं वो सारे मल्टीपल वे बताऊंगा ताकि तुम्हें जो अच्छा लगे उस मेथड से सॉल्व करो। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब देखो यार, ये भी एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, यहाँ भी तुम कुछ ना कुछ सीख के जाओगे। If a comma a square falls inside the angle made by the line this, where x is greater than zero, and the line this, here also x is greater than zero, then a belongs to, तुम खुद सोचो, अगर मैं एक बेसिक डायग्राम बनाने की कोशिश करूं, y is equal to x by two भी ओरिजिन से पास करेगा, y is equal to three x भी ओरिजिन से पास करेगा, बस दोनों के स्लोप में एक अंतर होगा। This will be y is equal to x by two क्योंकि स्लोप कम है, this will be y is equal to three x क्योंकि स्लोप ज़्यादा है। Now we can see हमारे पास एक पॉइंट गिवन है that is a comma a square, and वो बोला है this point is lying in this particular area. ये जो पर्टिकुलर रीजन है ना, x positive और ये रीजन, इसके अंदर ही ये वाला लाइन है हमेशा। Then ए की वैल्यू क्या हो सकती है ये तुम बता दो। अब देखो एक फंडा है, क्या फंडा है कि भाई अगर हमारे पास दो पॉइंट है ना, दो पॉइंट, ध्यान से सुनना, दो पॉइंट है, let's say we know the equation of this line, उसको मैं अब ऐसे लिख रहा हूँ L is equal to zero, let's say ये लाइन का इक्वेशन है L is equal to zero, and हमारे पास दो पॉइंट है, P point है एक जिसका कोऑर्डिनेट we know, एक और पॉइंट है Q जिसका कोऑर्डिनेट we know. अब अगर हमें पता लगाना है कि ये P and Q point दोनों के दोनों लाइन के सेम साइड में है या अपोजिट साइड में है, तो वो पता लगाना बहुत ही आसान है। कैसे? तुम बोलोगे लाइन के अंदर P point डाल दो, लाइन के अंदर Q point भी डाल दो, दोनों का साइन सेम रहा तो दोनों सेम साइड में है, एंड दोनों का साइन अपोजिट रहा तो दोनों अपोजिट साइड में। मतलब ये वैल्यू पॉजिटिव वैल्यू आ गई कुछ, ये वैल्यू भी पॉजिटिव आ गया, this means they are on the same side of this line. अच्छा, एक वैल्यू पॉजिटिव आ गया, एक वैल्यू नेगेटिव आ गया, this means they are on the opposite side of the line. लेकिन ये वाला फंडा तो दो पॉइंट पे चलेगा, यहाँ पे तो हमारे पास एक ही पॉइंट है। हमारे पास एक लाइन है which is three x minus y is equal to zero, and एक और लाइन है x by two minus y is equal to zero, और we can say x minus two y is equal to zero. ठीक है, ओके। अब दो लाइन्स है अपने पास, लेकिन पॉइंट एक ही है, लेकिन हमें तो बताना है भाई ए इसी रीजन में लाई कर रहा है। तुम ऐसे सोचो, मेरे पास एक लाइन ये है, इसके रिस्पेक्ट में सोचो एक बार, एक लाइन ये है, एक पॉइंट ये है लेट से P, एक और पॉइंट इसी रीजन में कहीं कुछ पता चल जाए तो वो पॉइंट और इस पॉइंट का साइन चेंज से मैं बता दूंगा, मैं ये कंडीशन लगा दूंगा कि भाई ये दोनों पॉइंट सेम साइड में है तो काम मेरा बन जाएगा। मतलब क्या है तुम नहीं समझोगे, एग्जाम्पल लेके देखो। Let's say y is equal to three x एक लाइन है, x always positive है तो एक बार x की वैल्यू वन पुट करो, y की वैल्यू कितनी आ रही है, थ्री आ रही है। अब तुमने बोला we know two point, एक है वन कॉमा थ्री एंड एक है ए कॉमा ए स्क्वायर, ये दोनों के दोनों इस लाइन के सेम साइड में लाई कर रहे हैं। अच्छा, अगर P और Q दोनों इस लाइन के सेम साइड में लाई कर रहे हैं, this means ये वैल्यू जो डालूंगा लाइन में which is one minus two into three that is one minus six which is negative. तो अगर Q डालने पे ये नेगेटिव वैल्यू दे रहा है तो ये डालने पे भी ये नेगेटिव ही देना चाहिए। This means a comma a square डाल दो तो a minus two a square is less than zero होना ही चाहिए। तो यहाँ से हमारे पास एक इनइक्वालिटी डेवलप हुआ, a into a minus two is less than zero, और we can say a mine a into one sorry a into one minus two a है ना is less than zero, और we can say a into two a minus one is greater than zero. इससे हमारे पास रेंज आया zero and one by two, positive negative positive. This means हमें पता चला या तो a इधर ले लो या तो a इधर ले लो, इससे ये कंफर्म हो जाएगा कि ए स्क्वायर एंड ये वाला पॉइंट इस लाइन के इसी साइड में। लेकिन सिर्फ ये कंफर्म करने से काम नहीं चला। अब हम लोग बोलेंगे इस लाइन के हिसाब से भी सोचो, इस लाइन के this side में P है, अब सोचो इस लाइन पे मैं एक पॉइंट लेना चाहूँ, x की वैल्यू मैं टू लूंगा। क्यों x की वैल्यू टू लूंगा? क्योंकि y की वैल्यू x upon two है, तो x की वैल्यू टू लूंगा तो y की वैल्यू वन आएगी। अब मैं बोलूंगा अगर ये q होता कुछ देर के लिए, ये q ना होता, वो हट जा रहा है, वो q ना होता और ये q होता, तो I will say according to ये वाला लाइन, ये पॉइंट और ये पॉइंट सेम साइड में है, टू कमा वन इसमें डालो कितना आ रहा है, three into two six minus one that is five, positive आ रहा है। This means ये डालने पे भी पॉजिटिव आना चाहिए, ये डाल दो three x minus y that is three a minus a square should be positive, a three minus a should be positive, a into a minus three should be negative. अब इसका साइन चेंज अगर बनाओगे तो you will see एक जीरो है एक थ्री है, प्लस माइनस प्लस, और ये बंदा बोल रहा है जीरो से थ्री में, दोनों के दोनों होंगे तभी तो ये पॉइंट इधर लाई कर पाएगा। सो we can say भाई मेरे पास जीरो आ गया, वन अपॉइंट टू आ गया, थ्री आ गया। एक बंदा बोल रहा है जीरो से थ्री के बीच में ले लो और एक बंदा बोल रहा है जीरो के पीछे लो या फिर वन बाई टू के आगे लो। So we can see intersection जो है वन बाई टू से थ्री आ गया, वन बाई टू से थ्री आ गया। This means a belongs to one by two से three, that is option number three. Next question में मूव करेंगे।
ये देखो वेक्टर्स एंड थ्री डी का बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, ये मैंने शॉर्ट्स में भी अपने डाल रखा है। तो देखना, पूछा गया the image of the point this in the plane this. ये बहुतों बार बता दिया कि भाई let's say हमारे पास एक प्लेन है और एक पॉइंट गिवन है P minus one comma three comma four. अगर तुम सारे सीरीज फॉलो करते आ रहे हो तो तुम्हें लगेगा यार यहाँ ये सारे क्वेश्चन बहुत ईजी आ रहे हैं, बेसिकली हमें सब कुछ आता है, यही तो फ़ायदा है। अगर तुम एक एक क्वेश्चन सारे सीरीज का देख लो तो तुम्हारा क्वेश्चन बहुत ही आसानी से बनना स्टार्ट हो जाएगा एंड क्लिक भी होना स्टार्ट हो जाएगा। Let's say मैंने बोल दिया this is x comma y comma z and we know the equation x minus two y is equal to zero, so we can say ये माइनस वन है ना, okay, so the image is x minus minus plus one divide by a that is one is equal to y minus three divide by minus two is equal to z minus four divided by zero. यहाँ पे z का कुछ है ही नहीं है ना, z का कुछ है ही नहीं, प्लस जीरो z है is equal to zero is equal to minus two times वो वैल्यू रख दो, डायरेक्टली वैल्यू रख दो, पूरा का पूरा इक्वेशन में डाल दो, minus one minus two into three that is six, बस divide by a square plus b square, one plus two का स्क्वायर फोर, खत्म, यही आंसर हो जाएगा। तो x plus one इस वैल्यू को कैलकुलेट करो, this is minus seven, minus seven into minus two this is fourteen, नीचे आ गया फाइव, तो this is fourteen by five. Okay, so x plus one is equal to fourteen upon five, तो x की वैल्यू कितनी आ गई fourteen minus one minus five, तो नाइन बाई फाइव, ठीक है। Similarly y minus three is equal to minus of twenty eight by five, तो y की वैल्यू कितनी आ रही है three minus twenty eight by five that is fifteen minus twenty eight by five, so this is minus thirteen by five and z की वैल्यू तो डायरेक्टली फोर आ जाएगी, ठीक है। तो nine by five comma minus thirteen, nine by five comma minus thirteen by five comma four, this will be the image, nine by five comma minus thirteen by five comma four. And देखना ऐसा एक भी ऑप्शन नहीं गिवन है, नो ऑप्शंस वेर गिवन, ठीक है, एक भी ऑप्शन दिया ही नहीं गया था इमेज का, इसीलिए क्वेश्चन बोनस को चला गया था। क्यों? क्योंकि हमने जो आंसर निकाला वो तो ऑप्शन में ही नहीं था। तो यार ठीक है, बस हमने लेकिन सीखा कि इमेज निकालना हो तो ऐसे फॉर्मूला लगा के इमेज निकाल लो, बहुत ही आसान होता है। अगला सवाल, ये देखो फिर से, अगर तुम फॉलो करते आ रहे हो तो z is a complex number and that is satisfying z square plus z plus one एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, एंड ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बहुत ही नोन है, इसका ही तो root omega and omega square होता है, यही तो याद रखना था, वो चेक कर रहे थे तुम्हें पता है कि नहीं। अगर तुम इसकी रूट की वैल्यू कैलकुलेट करोगे, एक बार मैं याद दिला देता हूँ, माइनस वन प्लस और minus root three iota divide by two, और यही तो ओमेगा होता है, minus one plus root three iota by two and minus one minus root three iota by two. किसी एक को ओमेगा मानो तो किसी एक को ओमेगा स्क्वायर बोल दो, यही दो रूट होते हैं ओमेगा। This means z की वैल्यू क्या है, ओमेगा या ओमेगा स्क्वायर, कुछ भी लेके क्वेश्चन सॉल्व करो सॉल्व हो जाएगा। z z is omega. अब देखना आंसर्स को, अब मैं ओमेगा लेके चल रहा हूँ, मैं ओमेगा स्क्वायर क्यों लेके चलूंगा, मैं ओमेगा लेके चल रहा हूँ। तो omega plus one upon omega, इसकी वैल्यू कितनी आ रही है, तो तुम बोलोगे omega square plus one upon omega. अच्छा one plus omega plus omega square कितना होता है, जीरो, तो ओमेगा स्क्वायर प्लस वन कितना हो जाएगा, माइनस ओमेगा, तो this is minus omega upon omega, that is minus one, minus one का होल स्क्वायर वन, इसका मतलब पहला वाला quantity is one. Z square का मतलब omega square plus one upon omega square. अब देखो ओमेगा क्यूब तो हमें पता है वन होता है, तो omega square is one upon, basically omega is one upon omega square, तो वन अपॉन ओमेगा स्क्वायर को ओमेगा बोला जा सकता है, तो this is omega square plus omega, omega square plus omega तो माइनस वन आएगा, उसका स्क्वायर फिर से वन आ जाएगा। नेक्स्ट ओमेगा क्यूब, ये तो वन हो गया, plus one upon omega cube ये भी वन हो गया, one plus one two, two का होल स्क्वायर फोर आ गया। This means पहला वन आया, दूसरा वन आया, तीसरा फोर आया। इसी तरीके से z to the power four वाला आएगा, मतलब फिर से सेम हो जाएगा ना, omega to the power four is again omega and this is, तो यही तीन चीज रिपीट हो जाएगा। तो चार दो छः इंटू दो, छः ही है ना, हाँ इंटू दो, तो ट्वेल्व आंसर, सिंपल। बताओ क्या बताओ भाई, देखो ये भी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, कुछ ना कुछ सीख के जाओगे। x की वैल्यू जीरो से पाई है, cos x plus sin x is equal to one by two, tan x की वैल्यू पूछी है, tan x by two की वैल्यू पूछी होती तो ज़्यादा ईजी हो जाता, क्योंकि cos x को भी we can write in terms of tan x by two, one minus tan square x by two divide by one plus tan square x by two, and sin x को भी we can write two tan x by two divide by one plus tan square x by two. लेकिन x by two तो पूछा नहीं है, tan x पूछा है, तो अगर मुझे sine two x and cos two x पता होता तो मैं निकाल लेता। अभी क्या करता हूँ, दोनों साइड स्क्वायर कर देता हूँ, जैसे दोनों साइड स्क्वायर करूंगा, a square plus b square तो वन आ जाएगा, two a b sine two x, and उसकी वैल्यू वन बाई फोर। इसकी मतलब इसका मतलब साइन टू एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, one by four minus one that is minus three by four. अच्छा, साइन टू एक्स की वैल्यू नेगेटिव है, this means two x की वैल्यू किधर से किधर है, तो you will say पाई से टू पाई के बीच में। तो x की वैल्यू किधर किधर से किधर, पाई बाई टू से पाई के बीच में, है ना। तो x की वैल्यू पाई बाई टू से पाई के बीच में, तो एग्जैक्टली हमें पता चल गया कि this quadrant this quadrant में टेन कैसा होगा, this quadrant में टेन नेगेटिव होगा। इसका मतलब टेन एक्स की जो भी वैल्यू आएगी उसका नेगेटिव वाला ले लेना है। Sine two x minus three by four है, साइन टू एक्स कितना होगा, two tan x divided by one minus sorry one plus tan square x is equal to minus three by four. तो यहाँ से आ गया ना, एट इंटू टेन एक्स को टी ले लो is equal to minus three minus three t square. So three t square plus eight t plus three is equal to zero. So from here we can see t that is tan x की वैल्यू आ जाएगी माइनस बी प्लस और minus root under b square that is sixty four minus four a c three into three nine nine four जा thirty six divided by two a that is six. तो यहाँ से माइनस एट प्लस और minus sixty four minus thirty six कितना हो जाएगा बताओ, आठ और इधर से तो ट्वेंटी एट आ रहा है ना, ट्वेंटी एट, हाँ। तो this is चार इंटू सात that is two root seven by six. तो यहाँ से अगर वैल्यू निकालने की कोशिश करूँ तो माइनस फोर प्लस और minus root seven by three. तो रूट सेवन बड़ा या फिर फोर बड़ा, तो ऑब्वियसली बात है फोर बड़ा। तो हम लोग सिर्फ नेगेटिव वाला वैल्यू लेंगे, minus four plus root seven by three वाला हमारा आंसर होगा, minus four minus root seven plus root seven by three वाला नहीं होगा, ठीक है। So this is the answer, option number three. बहुत इजी क्वेश्चन। चलो इस क्वेश्चन में भी तुम कुछ ना कुछ सीख के जाओगे। देखो हमेशा ये सिखाया जाता है और मैं तो सिखाता हूँ भाई कि जब भी दो टर्म हो एच पी का, बोला गया a one a two a three a n are in H P, then the expression this this this. तो जब भी हमें एच पी पता हो तो let's say मैं अगर बोलूँ H one H two H three H four H n are in H P, इसका मतलब तुम क्या बोलोगे, one upon H one one upon H two one upon H three. Let's say यहाँ a one a two a three में है तो मैं a one a two a three में कर देता हूँ। You will say one upon a one one upon a two one upon a three one upon a four one upon a five like this till one upon a n are in A P. बस सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे।
अब बताओ ये दोनों अगर एपी में है तो one upon a two minus one upon a one की वैल्यू कुछ डी के वैल्यू के बराबर, तो यहाँ से a one minus a two की value d times a one a two के बराबर। इसका मतलब ए वन ए टू की वैल्यू कितनी, तो तुम बोलोगे a one minus a two upon d. Similarly you will say one upon a three minus one upon a two की वैल्यू भी डी के बराबर, तो यहाँ से again you can say a two a three की value a two minus a three upon d के बराबर, एंड लाइक this सबका वैल्यू आ जाएगा। तो हम लोग बोलेंगे पहला ए वन ए टू है तो ए वन ए टू को लिख देंगे a one minus a two upon d, a two a three को लिख देंगे a two minus a three upon d, अगले वाले को a three minus a four upon d, and last वाले को लिखेंगे a n minus one minus a n upon d. अब we can see सब में डी आ जाएगा, ऊपर ये सारे कैंसल आउट हो जाएंगे एंड बच जाएगा a one minus a n. अच्छा a one minus a n कितना होगा, तो तुम बोलोगे यार a one minus a n is equal to d times a one, मतलब n minus one d times a one a n. कैसे कैसे कैसे, तो तुम सोचो one upon a one and one upon a n, ये वाला टर्म एपी में है, टोटल एन टर्म है, तो one upon a n will be one upon a one plus n minus one times d. तो यहाँ से I can say one upon a n minus one upon a one is equal to n minus one times d. तो यहाँ से I can say a one minus a n upon a n minus a one, sorry a n into a one is equal to n minus one into d. तो यहाँ से a one minus a n की वैल्यू हमने लिख दिया n minus one into d into a n n divide by d. तो ये अल्टीमेटली आ गया n minus one into a one a n, n minus one into a one a n, option number four. आसान क्वेश्चन। क्या सीखा, एच पी का क्वेश्चन है तो क्या करना है, एपी में कन्वर्ट कर देना। एपी में कन्वर्ट हो गया तो क्या हो गया, आसान हो गया क्वेश्चन। चलो और ये लास्ट क्वेश्चन इस पेपर का सॉल्व कर लेंगे। डिफरेंशिएशन का, find d y by d x, x to the power m y to the power n is equal to x plus y to the power m plus n. इसको डिफ्रेंशिएट करके d y by d x की वैल्यू निकालनी है। अब देखो एम एन कोई भी नंबर है, हमें कुछ भी इंफॉर्मेशन नहीं है, एम एन कोई भी नंबर है, तुम कुछ एज्यूम एज्यूम भी कर सकते हो, लेकिन लेकिन हम लोग जनरल करते हैं। इस टाइप के फंक्शन हो ना, पावर में हो पावर में हो तो लॉग ले लो दोनों साइड, बहुत ईजी हो जाता है। जैसे ही दोनों साइड लॉग लोगे तो you can see ये बन जाएगा m times log x plus n times log y is equal to m plus n times log of x plus y. Log लेने से ये लीनियर टाइप बन गया। अब डिफ्रेंशिएट कर देते दोनों साइड, तो ये आ जाएगा m log x का differentiation one upon x into one plus n upon y into y dash is equal to m plus n upon x plus y into x का डिफ्रेंशिएशन वन, y का डिफ्रेंशिएशन वाई डैश। ठीक है, अब सारे m upon x minus m plus n upon x plus y, इसको इससे मल्टीप्लाई करके इस साइड ले आया, एंड वाई डैश वाले को एक साइड रखा, वाई डैश इधर है m plus n upon x plus y and उधर से आया minus n upon y. तो यहाँ से अगर मैं एल सी एम एल सी एम लूँ तो x into x plus y ऊपर चला जाएगा m x plus m y minus m x minus n x is equal to y dash, फिर से y into x plus y L C M आएगा, you will say m y plus n y minus n x minus n y. Cancel cancel करो, एम एक्स से एम एक्स कट जाएगा, यहाँ पे एन वाई से एन वाई कट जाएगा, एक्स प्लस वाई से एक्स प्लस वाई कट जाएगा, ऊपर आ गया m y minus n x upon x is equal to y dash times m y minus n x upon y. वाह, ये भी कट गया। तो यहाँ से वाई डैश की वैल्यू क्लियरली दिख रही है, we can say y upon x आ गई, that is d y by d x की वैल्यू वाई अपॉन एक्स आ गई, d y by d x की वैल्यू वाई अपॉन एक्स आ गई, that is option number one. तो यार यहाँ पे पेपर कंप्लीट हो गया टू थाउजेंड सिक्स का। क्या सीखा हमने? हमने देखा यार जेईई मेंस के जो क्वेश्चन होते हैं ना, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट लेवल के नहीं आते। अगर तुम हर एक चैप्टर का, जितने भी चैप्टर हैं सबको लिस्ट डाउन कर लो, हर एक चैप्टर का जो भी बेसिक कॉन्सेप्ट पढ़ाया गया, बेसिकली कॉन्सेप्चुअल चीज, जितने भी टॉपिक्स हैं उन टॉपिक्स से जिस जिस टाइप के कॉन्सेप्ट्स पढ़ाए गए हैं उन सारे कॉन्सेप्ट को याद रखो। सारे कॉन्सेप्ट को याद रखने के बाद जो भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है उसको पूरा का पूरा सॉल्व कर लो, एक एक कॉन्सेप्ट याद रख लो। जिस टाइप का क्वेश्चन आ चुका है पहले उसी टाइप का क्वेश्चन फिर से आएगा हंड्रेड परसेंट। कहाँ से लाएंगे यार नया क्वेश्चन, कहाँ से लाएंगे? इंक्रीजिंग होगा, डिक्रीजिंग होगा, मोनोटोनिसिटी पूछेंगे, ये पूछेंगे, वो पूछेंगे, स्लोप पूछेंगे, टेंजेंट पूछेंगे, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री पूछेंगे, यही तो पूछेंगे। बस थोड़ा बहुत सर्कल का इक्वेशन एक बार x square plus y square is equal to something दे दिया, दूसरी बार x square plus y square plus two g x plus two f y दे दिया। कॉन्सेप्ट तो वही लग रहा है, बस इक्वेशन चेंज कर रहे हैं। तो बेसिकली तुम्हें कॉन्सेप्ट पे फोकस करना है। अगर तुमने कॉन्सेप्ट को अच्छे ढंग से पढ़ लिया और एक एक चीज को यहाँ बिठा लिया, जेईई मेंस तो ऐसे ही मचा दोगे यार, फोड़ के आओगे, फोड़ के। ठीक है, चलो पढ़ते रहो, मचाते रहो, ऑल the best.